Hare krishna, जय श्रील प्रभुपाद। आज खुद भगवान श्री कृष्ण अर्जुन के रथ पर सारथी रूप में बैठे हैं और युद्ध के मैदान के बीचों बीच अर्जुन को लेकर आए हैं। उन्होंने अर्जुन को कहा कि यहाँ से सभी कुरुओं को देखो। आइए देखते हैं अर्जुन किन किन योद्धाओं को देख पा रहे हैं। आज हम 26वां और 27वां श्लोका एक साथ करेंगे। 26वां श्लोका, तत्र पश्यसि तान् पार्थ पितॄनथ पितामहान् आचार्यान् मातुलान् भ्रातॄन् पुत्रान् पौत्रान् सखींस्तथा शुश्रूषान् सुहृदश्चैव सेनयोरुभयोरपि। अर्थात अर्जुन ने वहां दोनों पक्षों की सेनाओं के मध्य में अपने चाचा, ताऊओं, पितामहों, गुरुओं, मामाओं, भाइयों, पुत्रों, पौत्रों, मित्रों, ससुरों और शुभचिंतकों को भी देखा। 27वां श्लोक, तान समीक्ष्य स कौन्तेयः सर्वान् बन्धूनवस्थितान् कृपया परयाविष्टो विषीदन्निदं ब्रवीत्। अर्थात जब कुंती पुत्र अर्जुन ने मित्रों और संबंधियों की इन विभिन्न श्रेणियों को देखा तो वह करुणा से अभिभूत हो गया और इस प्रकार बोला। अब अनुवाद के अनुसार अर्जुन यहाँ पर अपने सारे संबंधियों को देख रहे हैं, अपने पिता समान व्यक्तियों जैसे भूरिश्रवा, द्रोणाचार्य, कृपाचार्य जैसे गुरुओं, भीष्म और सोमदत्त जैसे पितामहों, शकुनी जैसे मामाओं, दुर्योधन जैसे भाइयों, लक्ष्मण जैसे पुत्रों और अश्वत्थामा जैसे मित्रों और शुभचिंतकों को देख रहे हैं। वे उन सारे भौतिक संबंधों को देख रहे हैं जो पहले तो उनके थे, पर बाद में वे सभी शत्रु बन गए। और जब कुंती पुत्र ने इन संबंधियों और मित्रों को देखा तो उनका हृदय करुणा से भर गया। अब वे दया रूपी रस्सी से फंस रहे थे और अपने सगे संबंधियों का मोह करने लग गए थे। आज का सुविचार, जीवन के कठिन समय में गिरने से ये पता चलता है कि हाथ थामने वाले कितने हैं और छोड़कर जाने वाले कितने। इसलिए जो लोग मन में उतरते हैं उन्हें संभाल कर रखिए और जो मन से उतरते हैं उनसे संभल कर रहिए। इसी के साथ भगवत गीता यथारूप का 26वां और 27वां श्लोक का पूरा हुआ। इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करते रहिए और हमेशा खुश रहिए। Hare krishna, जय श्रील प्रभुपाद।